नमस्कार दोस्तों, मैं budhvilas raikwar. दोस्तों, जब भी आप इंजन लेते हैं तो उनमें से कुछ चीज़ें जो है आपको जानकारी होना चाहिए जिससे इंजन लेने में आसानी हो और इंजन जो है सालों साल चले, इंजन में कोई दिक्कत ना आए। सो बहुत से कमेंट आ रहे हैं इंजन कौन सी कंपनी का लेना चाहिए, तो मैं ये भी आपकी डाउट जो है क्लियर कर दूंगा कि इंजन में आपको कौन सा कंपनी का लेना चाहिए और कौन सा क्या-क्या देखना चाहिए। तो सबसे पहले इंजन में आपको क्या देखना है, ये जो आप व्हील देख रहे हैं, ये जो व्हील है ये इंजन का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो इसका साइज जितना ज़्यादा मतलब बड़ा होगा और ज़्यादा मोटा होगा, यानी वज़न में जितना ज़्यादा होगा, या जो हम बैलेंसर है ये, ये जितना ज़्यादा वज़न में ज़्यादा होगा उतनी उतनी अच्छी इंजन की स्टार्टिंग होगी और जो इंजन है वो सालों साल चलेगा। क्योंकि जो इंजन का बैलेंसर है इससे स्टार्टिंग में बहुत दिक्कत नहीं आती और जो लोड है वो बहुत ज़्यादा इंजन लेता है। अगर पहिया बड़ा है तो लोड ज़्यादा इंजन लेगा। और दूसरी बात, अगर आप जनरेटर ले रहे हैं तो वाटर कूल्ड लेने की कोशिश कीजिए। और अब सबसे मेन चीज़ जो है ये पंखा आता है। मान लो इंजन ये तो हो गया, ये इंजन आइसर का आठ एच पी है। आइसर बहुत अच्छी कंपनी होती है, इसमें कोई डाउट के मतलब नहीं है कि आप इसमें कोई दिक्कत आने वाली है, क्योंकि बहुत अच्छी क्वालिटी होती है लाइनर पिस्टन बॉस हर, हर चीज़ की। तो अब मेन चीज़ हम देखते हैं पंखे वाली। जो इंजन है आपको किर्लोस्कर या आइसर या फील्ड मार्शल, ये तीन बहुत अच्छी कंपनी है, आप इनमें से कोई सा भी आंख बंद करके ले सकते हैं। बट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है पंखे वाली। अब बहुत से न्यू न्यू मॉडल आने वाले हैं, तो आ चुके हैं, तो उनमें क्या होता है कि जो पंखा होता है वो देते हैं वो देते हैं आयल सील वाले। सो आयल सील में क्या दिक्कत होती है कि ज़्यादा पानी अगर वाटर लेवल नीचे चला गया, सो आयल सील वा आयल सील ख़राब हो जा, मतलब जो है लोड पंखा पानी नहीं उठा पाता। और अगर कुएं में आपने रखा है और पानी जो है आ, मतलब बारू आ रही है, सो आयल सील बहुत ज़्यादा कट जाती है। सो आप इंजन लेते समय तो ज़्यादा प्रयास करें कि जो ग्लान वाला पंखा होता है, सबसे ज़्यादा सक्सेस पंखा वही होता है। सो आप ज़्यादा प्रयास करें कि जो पंखा होता है वो ग्लान वाला ही लें, क्योंकि ग्लान वाला पंखा बहुत अच्छा रहता है, वो बहुत दिन तक चलता है। हालांकि ये आयल सील वाला भी बहुत दिक्कतें आती हैं, आयल सील भी कभी-कभी मिलती नहीं है और आयल सील भी जल्दी ख़राब हो जाती हैं। और दोस्तों आप इंजन अपने हिसाब से एच पी सेट कर सकते हैं, आपको कितने एच पी का चाहिए। सो दोस्तों आपको दो ही चीज़ का ध्यान देना है, बहुत बारीकी से पंखा आयल सील वाला ना लें और जो व्हील है वो अच्छा होना चाहिए, और आप इंजन कंपनी का ही लें, जो कि अभी बहुत सी कंपनियां आ, आ रही हैं। सो आप अच्छी कंपनी का ही लें जिससे कोई दिक्कत ना हो और वारंटी भी मिलती है इसमें। सो दोस्तों ये इंजन लगभग उनतीस हज़ार का है, उनतीस तीस हज़ार का। सो आप दो चीज़ का हमेशा ध्यान दें इंजन लेते समय। सो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना।